Next Tips है, Aero Shake. Aero Shake का use क्या है? मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ. Suppose मैं यहां पर Chrome open कर लेता हूँ. मैं यहां पर 3 window, मैं ने Chrome का 3 window open किया है. Suppose यह देखे, मैं Chrome के page पर आपको दिखा देता हूँ. यह Aero Shake आप इस तरह से use कर सकते हैं. Suppose मेरे यह धीर सारे pages खुले हुए है. Just tap इसके middle में आप mouse को click करेंगे और left-right को shake करेंगे. तो पीछे के जितनी windows हैं वो close हो जाएगी. और उसी middle point में जब आप दुबारा से shake करेंगे, तो जो आपका close हुआ app था वो directly आपके सामने आ जाएगा. यह सिर्फ Chrome में ही नहीं काम करेगा, यह आपका Windows Explorer में भी काम करेगा. Suppose मैंने यह C drive open किया, C column. अब मैंने यहाँ पर कोई object open in new window कर दिया, कोई मैं यहाँ पर document open कर ले रहा हूँ, open in new window करके. यह देखिए, यहाँ पर मेरे तीन windows खुले हुए है, explore के. जब मैं इसके corner पे middle पे पकड़ के ऐसे शेक करूँगा तो यह देखिए, बंद होगे. और फिर से मैं शेक करूँगा तो यह फिर से वापस आ जाएगा, यह देखिए अब. तो इस तरह से आप जो है arrow shake का यूज़ कर सकते हैं.